श्री सदगुरु महाराज की जय। प्रातः स्मरणी अनंत श्री विभूषित परमाराध्य संत सदगुरु महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज का प्रवचन। सन्त सुखी मन जीती हो। बंदौ गुरुपद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि, महामोह तम पुंज जासु वचन रवि कर्ण कर। प्यारी धर्मानुरागिणी जनता, हम लोग संसार में अच्छी हालत में हैं या बुरी हालत में, इसका विचार करना चाहिए। यदि अच्छी हालत में है तो ठीक है, यदि बुरी हालत में है तो क्या इसी हालत में रहना अच्छा है? यदि इससे कोई अच्छी हालत है तो उसमें जाना चाहिए। पशु भी बुरी हालत में रहना नहीं चाहता, हम तो मनुष्य हैं। यह संसार बहुत बड़ा है। जो पढ़े लिखे लोग हैं वे जब इस संसार के चित्र को मन में लाते हैं तो उन्हें बहुत विस्तृत मालूम होता है। संसार के जिस तल पर हम लोग हैं, संसार इतना ही बड़ा नहीं है। हम लोग जिस तल पर रहते हैं वह स्थूल है। स्थूल तब तक नहीं हो सकता जब तक उसका पूर्व रूप सूक्ष्म न हो। सूक्ष्म भी तब तक नहीं हो सकता जब तक उसका पूर्व रूप कारण न हो। इसके अर्थात संसार के स्थूल तल को बहुत लोग भूगोल में पढ़े हैं, किंतु इसके जो दो तल और बच जाते हैं, इसको किसी स्कूल और कॉलेज में कोई पढ़ा है? कभी नहीं। यह संसार अनंत नहीं है, किंतु बहुत बड़ा है। तुलसी कृत रामायण में है, प्रकृति पार प्रभु सब उर्वासी, ब्रह्म निरीह विरज अविनाशी। एक अनादि अनंत अवश्य है, जो अनादि अनंत कभी नहीं हो सकते। दो अनंत के होने से दोनों की सीमा मिल जाएगी, दोनों शांत हो जाएँगे। अनंत दो हो नहीं सकते, एक ही होगा। प्रकृति व्याप्य है और परमात्मा व्यापक है। परमात्मा मोहिते कुल और प्रकृति मोहान है। परमात्मा इस प्रकृति को भरकर और भी आगे है। समस्त प्रकृति मंडल को जानिए कि कितना बड़ा है। समस्त प्रकृति मंडल का कहीं नक्शा है, कहीं नहीं। गुरु महाराज कह, कहा करते थे, वह नक्शा मनुष्य के अंदर है, उसने किसी छापे खाने का मुंह नहीं देखा है। बहुत बड़ा संसार है, इसलिए उसको समुद्र कहा गया है।
इसमें हम लोग रहते हैं, क्या हालत है? आप बड़े धनवान हैं तो क्या आप सब तरह सुखी हैं? आपकी प्रतिष्ठा बहुत बड़ी है, आप बहुत विद्वान हैं तो क्या आप सब तरह सुखी हैं? कभी नहीं। कहेंगे यह दुख है और वह दुख है। महात्मा बुद्ध को भी पेचिश का रोग हुआ। वे पहुँचे हुए महात्मा थे, समाधि में सुखी रहते थे, समाधि से उतरने पर दुखी होते थे। उन्होंने यह अपने शिष्य आनंद से कहा था, जो पिंड में रहता है, स्थूल संसार में रहता है, उससे ऊपर उठता है तो उसके कष्टों से बचता है। उस तल से ऊपर उठकर भगवान बुद्ध रहते थे, तब कष्ट नहीं होता था। इस संसार में कोई भी सुखी नहीं रह सकता। संत कबीर साहब ने कहा है, तन धर सुखिया को कोई न देखा, जो देखा सो दुखिया हो। उदय अस्त की बात कहतु हैं, सबका किया विवेका हो। घाटे बाढ़े सब जग दुखिया, क्या गिरही वैरागी हो। सुखदेव अचारज दुख के डर से, गर्भ से माया त्यागी हो। जोगी दुखिया जंगम दुखिया, तपसी को दुख दूना हो। आशा तृष्णा सबको व्यापे, कोई महल न सूना हो। साच कहो तो कोई न माने, झूठ कहा नहीं जाई हो। ब्रह्मा विष्णु महेश्वर दुखिया जिन यह राह चलाई हो। अवधू दुखिया भूपति दुखिया, रंक दुखी विपरीति हो। कहे कबीर सकल जग दुखिया, संत सुखी मन जीती हो। तुलसी साहब को लोग साहब कहते थे, वे अपने को दास कहते थे। साहब अरबी शब्द है, इसका अर्थ है प्रभु, स्वामी आदि। तुलसी साहब ने कहा है, आली दे, देख लेख लखाव मधुकर, भरम भव भटकत रही, दीन तीनी तन संग साथ जानो, अंत आनंद फिरी नहीं। संत लोग ऐसा ही कहते चले गए हैं। यह संसार सुख का स्थान नहीं है, दुख का स्थान है। यहाँ रहकर हम अच्छी हालत में नहीं रह सकते हैं, इसलिए यहाँ से हम लोग चल दें तभी अच्छा है, किंतु फिर चलें तो किधर? पूर्व, पश्चिम, उत्तर या दक्षिण, चारों ओर संसार ही संसार दिखता है। यह संसार बहुत बड़ा है, ऊपर की ओर आकाश है, यह भी संसार है, नीचे भी संसार है, बचे हुए आठों दिशाओं में भी संसार है। इसलिए किसी जानकार से जाने कि किधर जाएं। कबीर साहब कहते हैं, संत सुखी मन जीती हो।
इसलिए मन जीतने की ओर चले। चंचल मन थिर राखो, जवय भल रंग है, तेरे निकट उल्टी भड़ी पीव, सो अमृत गंग है। संत कबीर साहब, चंचल चित्त को थिर करो तो भला रंग देखोगे। तुम्हारे नजदीक ही अमृत की गंगा बहती है, तुम उलट कर पियो। संत कबीर साहब की एक कड़ी और याद आती है, उल्टी पाछिलो पैरो पकड़ो, पसरा मना बटोर। बड़े मजे का भजन है। मोरे जियरा बड़ा अंदेशवा, मुसाफिर जेहो कोनी ओर। मोह का कह शहर कहर नर नारी, दुई फाटक घन घोर। कुमति नायक फाटक रोके, परी हो कठिन झिंझोर। संशय नदी आगारी बहती, विषम धार जल जोर। क्या मनवा तुम गाफिल सोवो, इहवा मोर न तोर। निस दिन प्रीति करो साहेब से, नाहिन कठिन कठोर। काम दीवाना क्रोध है राजा, बसै पचीसो चोर। सत पुरुष इक बसै पश्चिम दिशि, तासों करो निहोर। आवे दर्द राह तो ही लावे, तब पई हो निज ओर। उल्टी पाछिले पाछिलो पैरो पकड़ो, पसरा मना बटोर। कहे कबीर सुनो भाई साधो, तब पई हो निज ठौर। पता कौन बता देगा? तो कहा, सतपुरुष एक बसै पश्चिम दिशि, तासों करो निहोर। आवे दर्द राह तू ही लावे, तब पे हो निज ओर। मन को जीतने के लिए किधर जाइएगा? आकाश में उड़ने से मन वश होता तो आकाश में उड़ने वाला, वायुयान पर चलने वाले का मन काबू हो जाता। पहले जानो कि मन कहाँ है। इस तन में मन कहाँ बसत है, निकसी जाए कही ठौर। गुरुगम होए तो परखी ले, नातर कर गुरु और। नैनो माही मन बसे, निकसी जाए नौ ठौर। गुरुगम भेद बताइया, सब संतन सिर मोर। कबीर साहब, ब्रह्मोपनिषद में भी यही बात है। नेत्रस्थं जागृतं विद्यात, यह आंख में रहता है। आंख का स्थान सबसे ऊंचा है। कर्म इंद्रियों और ज्ञानेंद्रियों में सबसे ऊंचे में आंख है। कान से भी ऊपर आंख है। संत दरिया साहब बिहारी ने कहा है, जान ले जान ले सत पहचान ले, सुरति सांची बसै दिद दाना। खोलो कपाट यह बाट सहजय मिले, पलक परवीन दिव्य दृष्टि ताना। इसके साधन अभ्यास में मन में मन नयनन में नैना, मन नैना एक होई जाई। मन में मन तब होगा जब नयनन में नैना होगा। दरिया साहब ने कहा, दृष्टि भीतर अब दृष्टि समोए, लागी झड़ी अमृत रस पोए। मन को काबू में करने के लिए बाहर जाना नहीं है, मन को संभाल कर उसके केंद्र में समेटना है। समेट लो तो मन में मन हो जाएगा, उसको मिठास मिल जाएगी, अपना आनंद अपना सुख उसको मिल जाएगा। भगवान श्री कृष्ण के वचन अनुकूल कछुए की तरह अंगों को समेट लेगा। शरीर के अंग तो नहीं सिमटेंगे, इंद्रियों में की चेतन धारा सिमटेगी। यदि कोई कहे कि यहाँ भी संसार में सुख मिलता है तो वह अल्प है। भगवान बुद्ध ने कहा, यदि विशेष सुख प्राप्ति की संभावना दिखे तो विशेष सुख की प्राप्ति के लिए स्वल्प सुख छोड़ दे। मंडल ब्रह्मोपनिषद में है, निद्रा भय शरीर श्रीपंग हिंसादि तरंग तृष्णावर्तंग दारपकंग संसार वार्धि तरतु सूक्ष्म मार्ग मार्गम वलभ्य। शरीर के जितने सरोकारी हैं सब पंख हैं। शन का बंधन, लोहे का बंधन मजबूत बंधन नहीं है। जिसमें अपनी ममता है वह बड़ा बंधन है। भगवान बुद्ध ने कहा, अज्ञानता से ममता उत्पन्न होती है। इस अज्ञानता के कारण हम पंख में लसके हैं। इसको पार करके करने के लिए सूक्ष्म मार्ग का अवलंब करो। मन में मन, नयनन में नयना, जो कहा वह सूक्ष्म मार्ग है। कबीर साहब ने कहा है, गुरुदेव बीन जीव की कल्पना ना मिटे, गुरुदेव बीन जीव का भला नहीं, गुरुदेव बीन जीव का तिमर नासे नहीं, समुझी विचारी ले मन माही। राह बारिक गुरुदेव में पाइए ते पाइए, जन्म अनेक की अटक खोले, कहे कबीर गुरुदेव पूरन मिले, जीव और शिव तब एक तोले। अनेक जन्मों से इस पिंड में अटके हैं। यह अटक सूक्ष्म मार्ग के अवलंब से खुलता है। इस संसार से पार होने के लिए सूक्ष्म मार्ग का अवलंब करें। सूक्ष्म मार्ग का अभ्यास करने के लिए गुरु से जानो। इससे आखिर में क्या मिलता है? जीव परमात्मा को प्राप्त कर लेता है। उसकी प्राप्ति में जो मिठास है उसको पाकर फिर जीव दुखी नहीं होता, इस संसार में नहीं आता है, फिर आवाना नहीं यह या देश। फर्ज करो कि मैं पहली बार यहां मुरादाबाद आया। निशाना था कि मुरादाबाद पहुंचूं। रास्ते में बहुत से शहर मिले, किंतु वह मुरादाबाद नहीं। सबको पार करता हुआ अब मुरादाबाद पहुंचा हूं। उसी तरह अपना लक्ष्य परमात्मा में रखो और चलो। कबीर साहब ने कहा, उलटी पाछिलो पैरों पकड़ो, इस पिछले पैरों पेड़े को पकड़ो, बहिर्मुख से अंतर्मुख हो। यह चेतन आत्मा सूक्ष्म तल से स्थूल तल पिंड में आई है। सूक्ष्म तल में जाने को ही ब्रह्मांड में जाना कहते हैं। पिंड से ब्रह्मांड की ओर चलो, यही उलटना है। सिमटी हुई चीज की उधर गति होती है। सूरत के सिमटाव से उसकी उधर गति हो जाएगी। रास्ता पकड़ने के लिए सत्संग करो, जिसमें श्रद्धा हो उसको गुरु धारण कर उसके बताए हुए रास्ते पर चलो। सिनेमा की बिजली क्या है? अपने अंदर एक बार भी देख पाओ तो समझ में आ जाए कि सिनेमा की बिजली कुछ नहीं है। अंदर में तारा देखने से क्या होगा? मेरे एक मित्र ने कहा, मैंने कहा जिस कर्म के करने में विशेष कष्ट होता है उसको पार, उसको पाकर वह उतना ही सुखी होता है। इस तारे को, बाहर आकाश के तारे को देखने में क्या कष्ट है? गर्दन ऊपर उठाया कि देखा, किंतु अंदर के तारे को देखने में कितना परिश्रम होता है। सतोगुण को पार कर दोनों भौों के बीच में तारक ब्रह्म सत्वादि गुणान तिक्रम तारकम वलोक्येत भ्रू मध्ये सच्चिदानंद तेजः कूट रूपं तारकम ब्रह्म मंडलोपनिषद का अवलोकन करने के लिए मंडल ब्राह्मण उपनिषद में वचन आया है। सतोगुण से कैसे पार होंगे? बाएं ईड़ा नाड़ी दक्षिणे पिंगला रजस्तमो गुणे करी तेछे खेला, मध्य सत्व गुणे सुषुम्ना विमला धर धर तारे सा, सादरे। दाएं बाएं को रोक कर सुषुम्ना में चलो, सतो गुण को भी पार कर जाओगे। यह परा भक्ति है। श्रवण बिना धुनि सुने, नयन बिनु रूप निहारे, रसना बिनु उच्चरे, प्रशंसा भव विस्तारे। नृत्य चरण बिनु करे, हस्त बिनु ताल बजावे, अंग बिना मिली संग बहुत आनंद बढ़ावे। बिनु शीश नवे जहां सेवे को सेवक भाव लिए रहे, मिली परमात्म सो आत्मा परा भक्ति सुंदर कहे। इसी का प्रचार गुरु महाराज करते थे। गुरु महाराज की दया से 1909 ईस्वी में मुझे विश्वास हुआ। 1904 ईस्वी में मैंने स्कूल छोड़ा। इस मार्ग के पहला मेरे गुरु थे बाबू राजेंद्र नाथ सिंह वकील। मैंने उनसे पूछा, कैसे विश्वास हो कि तारा अंदर में देखने में आवेगा? उन्होंने कहा, आकाश के तारे को कैसे देखते हो? बाहर के तारा की ओर नजर करके देखते हो, उसी तरह उस तारा की ओर भी नजर करो तो देखोगे।
जो लग नहीं देखो निज नैना, तब लग नहीं मानो गुरु के बैना। जिस तरह गुरु कहें उस तरह करो, तब नहीं देखोगे तो कहो कि गुरु झूठा है। जैसा गुरु ने कहा वैसा किया नहीं और कहे कि नहीं है, ठीक नहीं। श्री सदगुरु महाराज की जय। परम पूज्य गुरुदेव का यह प्रवचन मुरादाबाद शहर में दिनांक 10-10-1954 ईस्वी के अपराह्नकालीन सत्संग में हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।